सो हे फ्रेंड्स, welcome है आप लोगों का मेरे व्लॉग पर। एंड सच बताऊं तो आज ना मेरा आँख बहुत ही ज़्यादा सूजा सूजा है और रात को ना मैंने अपना मेकअप भी वॉश नहीं किया था, इसलिए पूरा जो आईलाइनर है वो पूरा आँखों में लग चुका है। ये देख सकते हो, अलग ही टाइप से लुक नहीं आ रहा है भाई ये सभी है, बट मैं इसको पोंछने का कोशिश कर रही हूँ, निकल नहीं रहा है। चलो आज का व्लॉग यहीं से स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले तो आप लोगों को पता होगा कि मैं अपना बेड ठीक करती हूँ, लेकिन बेड ठीक करने से पहले मेरे हेयर में बहुत ही ज़्यादा खुजली हो रही थी, क्योंकि मैंने कम से कम छः से सात दिन से हेयर वॉश नहीं किए थे। ओके, उसके बाद ना अब मैं आज तो कर लूँगी हेयर वॉश, ऐसा नहीं है, लेकिन मैं सोच रही हूँ कल ही कर लूँ। कल कल करते करते बहुत टाइम हो जाता है। उसके बाद मैंने कुछ इस तरीके से अपने जितने बेड्स के आ, कंबल्स थे, चादर थे, सभी को समेटा। एंड या इसके बाद बेड मैं अच्छे तरीके से क्लीन कर लूँगी। एंड अगर कहीं पर कभी साउंड आता है तो प्लीज़ don't mind, आप मेरे को ही देखिएगा। एंड सच बताऊँ नींद भी काफ़ी ज़्यादा आ रहा था, लेट नाइट सोना हो जाता है आजकल, एक डेढ़ बज जाते हैं। तक क्या क्या कवर भी अच्छे तरीके से मैंने समेट दिया, उसके बाद सभी को उसके जगह में रख दिया। एंड अब ना मैं अपना घर का सिचुएशन बताती हूँ कि आगे क्या क्या मेरे को करना है, कहाँ कहाँ मैं जा रही हूँ। तो सबसे पहले तो मैं किचन साइड, तो यहाँ पर देखा कि मम्मी झाड़ू लगा रही थी, तो झाड़ू लगाने का काम तो मम्मी कर दिया, पोछा लगाने का काम मेरे को करना है। ओके, एंड उसके बाद गई तो मम्मी ने यहाँ चीला बनाया हुआ था, वो जल रहा था, उसको मैंने अच्छी तरीके से पलटा दिया। एंड उसके साथ साथ मैंने डाल दिया यहाँ पर दूसरा चीला। ओके, चीला जो होता है ना आप लोगों के सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, तो आप लोग ज़रूर खाइएगा। एंड सच बताओ बहुत ही ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं इसमें, जो कि आप लोगों को बहुत ही अच्छे से हेल्दी बनाते हैं। एंड या मुझे पसंद है और हम लोग डेली रूटीन में तो चीला ही खाते हैं, चीला विथ टमाटर की चटनी। ओके, तो यहाँ पर मैंने गोल मटोल सा एक चीला यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है, देख सकते हो आप लोग। उसके बाद मैं इसे ढक करके पकने दूंगी करीबन दो मिनट तक। यहाँ पर मम्मी ने आ, धनिया रखा हुआ है एंड साथ ही साथ भिंडी और आलू की सब्जी भी बनाए हुए। ये कौवा क्यों चिल्ला रहा है भाई, बंद हो जाना। उसके बाद यहाँ पर देखा तो बर्तन धोना था मुझे, एंड मैं सिर खुजा करके चले गई अब बर्तन धोने के लिए। बट बर्तन धोने जाने से पहले थोड़ा सा रेस्ट टाइम चाहिए फिर मेरे को, क्योंकि मैं अभी तक नींद से बाहर नहीं आई थी। एंड ये आप लोग देख सकते हो मैं बिल्कुल भी नींद से बाहर नहीं आई हुई थी। एंड अब ना मैं यहाँ पर बाहर जाऊँगी, क्योंकि बाहर का मेरे को नज़रिया देखना है क्या क्या हो रहा है। लेकिन बाहर में देखा तो छोटा छोटा बूंद पानी गिर रहा था, ये देख सकते हो पानी की बूंदें। एंड या बाहर में तो इसी तरीके का माहौल है, बहुत ही ज़्यादा सुनसान लग रहा था। ये दूध वाले दादा जा रहे हैं, ऊपर से उधर चाचा आ रहे हैं खाते खाते चना मुर्रा। ए भाई मम्मा, यहाँ पर जहाँ पर अभी मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ ना, वहाँ पर एक बहुत बड़ा सा गिरगिट आकर के बैठ गया है भाई साहब।
ये गए चाचा और ये गिरगिट मेरे को देख रहा है यहाँ पर। मैं छत ऊपर में क्योंकि रिकॉर्डिंग कर रही हूँ ना इसलिए। एंड यहाँ पर से ये लड़की जो है ना अपने घर के बाहर ही कचरा फेंक रही थी। अब मैं चलती हूँ अंदर एंड अंदर जा, जा कर के देखती हूँ कि क्या क्या होता है। तो ये वाला रूम शायद झाड़ू लग चुका था, देखा मैंने लास्ट रूम में। तो यहाँ पर ना भाई टेबल निकाल करके बैठ रहा था ड्रेसिंग के पास में। एंड ये अभी नहा करके उठ चुका है एंड अब ये रेडी होएगा। और सच बताऊँ तो भाई ऐसे ही रेडी होता है। एंड साथ ही साथ ये देख सकते हो उसको लग ही रहा था कि मैं व्लॉग बना रही हूँ, बट उसने कुछ नहीं बोला, वो आराम से रेडी होने लग गया। बाकी टाइम तो मुझे चिल्ला देता है, चल हट यहाँ से, ये वो इधर उधर। बाकी हाँ अच्छा है, सपोर्टिव है। यहाँ पर वो रेडी हो रहा था तो मैं देखी कि मम्मी ना उसके लिए नाश्ता निकाल रही थी, चार चिला विथ भिंडी आलू की सब्जी, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है आप लोगों के लिए, ये आप लोग देख सकते हो। एंड इतना सारा भिंडी आलू की सब्जी मम्मी उसको दे रही है, क्योंकि उस सुबह रात से खाना रहता है, सीधा नाश्ता ही तो होता है सबका। बाकी हाँ पेट भर के करना चाहिए, आप लोग जो भी खाओ हर चीज़ पेट भर के खाओ और जब मन करे तब खाओ, ऐसा नहीं कि ज़बरदस्ती खाओ। ओके, तो ये हो गया है यहाँ पर पूरा डन। एंड उसके बाद अब मैं बर्तन धोने की तैयारी में लगी हुई हूँ एंड बर्तन मैं धीरे धीरे मांज रही हूँ, ये आप लोग देख सकते हो। इतना सारा सिंक में भरा हुआ है बर्तन, क्योंकि मैं अपना, मेरा तो रूटीन है बर्तन धोने का। एंड सर्दी भी मुझे हो गई है कुछ दिनों से, दो से तीन दिनों से हो गई है सर्दी, बट क्या करें, करना तो पड़ता है ना। और ये तो नहीं है कि सर्दी हो गई है तो मैं अपना काम ही रोक दूँ। तो बस इस तरीके से मैंने धो लिया था बर्तन, क्योंकि मैं अपने घर की बर्तन वाली बाई हूँ, जो कि रोज़ का सुबह और शाम का बर्तन धोती हूँ। एंड या काम वाम करना चाहिए भाई, तभी तो ससुराल में काम आएगा, ऐसा मम्मी बोलती है। तो यहाँ से हो गया मेरा बर्तन का काम ख़त्म। एंड यहाँ पर देखा तो मम्मी जो है ना धनिया को भूंज रही थी, क्योंकि शायद पापा इसे ऐसे खाते हैं, भुंजा हुआ धनिया खाते हैं, तो जैसे सौंफ खाते हैं ना वैसे धनिया भी खाया जाता है, तो पापा के लिए भूंज रही थी। उसके बाद ना मैं अपना चोटी बना ली, क्योंकि सुबह उठते साथ मैंने मुंह भी नहीं धोया था, सच बताऊं तो मेरे को आदत भी नहीं है उठते साथ मुंह धोने की। मैं ऐसे चल देती हूँ किचन बर्तन धोने के लिए। मम्मी और भाई बहुत तो चिल्लाते हैं मेरे को। एंड सच बताऊँ तो मैं अपना खुद ऐसे ही हूँ, मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है। जब मेरा मन करता है तभी ऐसा काम होता है, एंड जब मेरा मन करता है ना तभी मैं काम करती हूँ, ऐसा वाला है। काम तो मैं डेली करती हूँ, लेकिन जो मेरा मन करता है ना वो मैं हद से ज़्यादा करती हूँ, ऐसा है। तो ये हो गया है मेरा उलझने, मैंने निकाल लिया अपने हेयर का। मैं यहाँ पर सोच रही हूँ कि पोनी कर लूँ, बट पोनी करूँगी ना हाँ तो नहाते टाइम जो बाल हैं वो गीले हो जाते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर ना बनाने का ये सोच रही हूँ कि जूड़ा ही अभी बना लेती हूँ, क्योंकि प्रॉब्लम नहीं होगा जूड़ा बनाने से, बाल भी ठीक ठाक रहेंगे, क्योंकि मैंने परसों ही धोया हुआ था, बाल गीला हो जाएंगे, स्ट्रेट मैंने किया हुआ था, फिर मेरे मैगी जैसा हेयर हो जाएगा, इसलिए।
बहुत ही ज़्यादा केयर करना पड़ता है भाई लंबे बाल के लिए, लेकिन मेरा तो शॉर्ट बाल हो गया। इससे पहले था मेरा लॉन्ग हेयर एंड सच बताऊँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद था मेरा लॉन्ग हेयर, बट अब नहीं आता मुझे बिल्कुल भी, क्योंकि इसमें ना बिल्कुल भी स्टाइल करते बनता नहीं। तो कुछ इस तरीके से मैंने सामने का देख सकते हो निकाला है एंड अब मैं पोनी के जैसे इसको पकड़ूंगी, पोनी के जैसे यहाँ पर पकड़ लूँगी मैं। उसके बाद ना इसको राउंड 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 करके इसमें मैं लगा लूँगी एक छोटू सा क्लचर, जो कि आप लोगों के हेयर को अच्छी तरीके से करेगा। एंड ये देख सकते हो हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है मुझे एंड निकलते रहते हैं हेयर तो वैसे, बाकी चलो ठीक है, नेचुरली उतना ज़्यादा भी नहीं होता बट नेचुरली हो जाता है। एंड ये देख सकते हो आप लोग कुछ इस तरीके से मैंने कर लिया है अपना हेयर टाई। एंड उसके बाद ना मैं ग्रीन टी बनाने जाऊंगी, जो ग्रीन टी मैंने बना चुकी थी, पानी गर्म किया एंड उसमें बैग से डाले मम्मी और एंड मेरे लिए ग्रीन टी का पैकेट मैंने यहाँ पर बना दिया था। एंड इसे अब मैं पीऊँगी अच्छी तरीके से, क्योंकि इसमें ना मेटाबॉलिज्म को इंक्रीज़ करता है एंड साथ ही साथ आप लोगों के बेली फैट को घटाता है। एंड थोड़ी सी एक्सरसाइज की ज़रूरत है, लेकिन मैं अपना एक्सरसाइज में क्या करती हूँ मैं आप लोगों को आज शो करती हूँ। ओके, तो चलो सबसे पहले तो ग्रीन टी पूरा फिनिश कर लेते हैं। गरम गरम पीना है आप लोगों को फूक फूक कर चाय के जैसे। एंड ये देख सकते हो आप लोग कुछ इस तरीके से मैंने पूरा का पूरा अपना ग्रीन टी ख़त्म करना है। एंड या मुझे पसंद है इसका टेस्ट, क्योंकि हनी और लेमन वाला है। जो आप लोग झंझट करते हो ना, हनी अलग से मिलाओ गर्म पानी में, लेमन अलग से मिलाओ, तो इसमें ना एक साथ मिल जाता है। तो मैं एक्सरसाइज के लिए यहाँ पर लगाती हूँ पोछा, जो कि हमारा डेली का काम हो जाता है मेरा और मम्मी का। कभी मम्मी पोछा लगा देगी तो कभी मैं। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ फिनाइल, जो कि आप लोगों के घर को स्वच्छ एंड साफ बनाएगा, बीमारियों से दूर रखता है। एंड यहाँ पर फिनाइल लगाने के बाद ही मैं अपना पोछा का काम कंप्लीट करूँगी। तो पोछा के लिए मैंने चुना है सबसे पहले लास्ट वाला रूम, क्योंकि यहाँ का थोड़ा सा मेरे को अलग लगता है, क्योंकि यहाँ पर कुछ ना कुछ बिछा हुआ रहता है, उसको उठाना रहता है। तो ये है बैठ करके मैं पोछा वोछा लगाऊंगी। भाई घर को साफ़ रखना भी तो ज़रूरी है ना। एंड क्या है, मेरा ये डेली रूटीन है, तो मैं ना अपना जितना भी आ, मतलब मेरा डेली रूटीन है ना, तो मैं जितना हो सके ना अपना ओरिजिनल दिखाने का कोशिश करती हूँ। लाइक मैं जो अपने घर में रहती हूँ वैसी ही मैं आप लोगों को शो करती हूँ, बिना किसी दिखावट के, क्योंकि मुझे नहीं पसंद बिल्कुल भी। जो मेरा डेली लाइफ है मैं वो आप लोगों के साथ शेयर करना अच्छा लगता है मुझे। किचन को भी मैंने अच्छी तरीके से क्लीन कर दिया है पैर में, क्योंकि पैर में भी ना अच्छे तरीके से लगता है मेरे से पोछा। हाथ में बैठ बैठ करके थोड़ा पैर ना दर्द होने लग जाता है <laughs> मेरा, सच बताऊँ तो, तो इसलिए ओके। एंड उसके बाद ना मैं अपना बेडरूम, लाइक हम लोग जहाँ सोते हैं वहाँ पर को भी मैं अच्छे तरीके से पोछा लगा लूँगी। बाकी हॉल वॉल में तो मैंने लगा ही लिया था, बट वापस भाई बैठा था ना तो सूट करते नहीं बन रहा था, वो कुछ कुछ देख ही रहा था, ऐसा था। तो अब उसके बाद ना नल भी आ गया था, पानी आ गया था, तो अब मेरे को भरना था पानी।
ओके एंड ये देख सकते हो यार, आप लोग ये बताना कि मैं मोटी हूँ या मैं फिट हूँ, सच बताना आप लोग, हाँ, क्योंकि अगर मैं मोटी हो रही हूँ ना तो मैं थोड़ा सा डाइटिंग करने का कोशिश करूँगी, करती भी हूँ यार, लेकिन बस कोई कोई बोल देते हैं कि मोटी हो जा रही है, ऐसा वाला होता है। बट आप लोग बताना ज़रूर कि मैं मोटी हूँ या फिट हूँ या पतली हूँ। ओके, पतली तो नहीं हो सकती <laughs> लेकिन बताना। यहाँ पर मैंने ले आया है अपना बॉटल एंड ये देख सकते हो इतने सारे बॉटल है, सबको मैं अच्छे तरीके से क्लीन कर करके पानी भर रही हूँ इसमें। एंड उसके बाद ना टाइम हो गया है अब हमारा नहाने जाने का, तो ये फेस जो है ना वो क्लीन तो करना ही पड़ेगा, तो इसलिए ना फेस को क्लीन करने के लिए अब हम लोग जाते हैं नहाने। पूरा मैं नहा करके आ करके फिर मिली हूँ आप लोगों को किचन में। एंड किचन में आप लोग देख सकते हो अभी मेरे को ना मेरी बेस्टी के घर जाना है, सच बताओ तो मैं उसके लिए ना आप लोगों के पास ना मेरी बेस्ट फ्रेंड का बर्थडे व्लॉग मैंने शेयर किया हुआ था, उसमें मैंने टिफ़िन लेकर के आया हुआ था मेरी बेस्टी के घर से पैक करवा करके, तो बस वही टिफ़िन में ना कुछ भर करके मैं उसे देने जा रही हूँ। और पता है आप लोगों को मैं क्या बनाने वाली हूँ, मैं बनाने वाली हूँ होममेड पास्ता। ओके, जो पास्ता होता है ना नॉर्मली हम लोग जो दुकान से लेकर के आते हैं उसमें बहुत सारे चीज़ें जो है ना बहुत ही ज़्यादा फैट होता है उसमें एंड बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होता है वो। तो मैं ना घर में बना लेती हूँ पास्ता एंड वो मैं कैसे बनाती हूँ वो बताती हूँ। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर ना एक सिंपल सा टमाटर की चटनी बनाया अच्छी तरीके से। अब मैं उसे भूंज लूँगी, प्याज को टमाटर को डाल दूँगी। उसके बाद ना मैं क्या करूँगी, पूरा जो नमक मिर्ची नमक मिर्ची मसाला जो है ना उसको मैं अच्छे तरीके से डाल दूँगी और यहाँ पर से मैं बना लूँगी पूरा टमाटर की चटनी। ओके एंड उसके बाद ना इसे मैं ढक दूँगी। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर शुगर भी मिलाया हुआ है ताकि अच्छा सा मीठा मीठापन वाला टेस्ट भी आए, आ, जैसे हम लोग मार्केट से लाते हैं वैसे ही। मार्केट में इतना सारा चीज़ ताम झाम नहीं करते, बस उन लोग सॉस सोया सॉस डाल करके दे देते हैं, जो कि हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अनहेल्दी होता है। तो मैं यहाँ पर ना बनाऊँगी आज होममेड एंड हेल्दी वाला पास्ता। ओके, ये देख सकते हो आप लोग कुछ इस तरीके से मैंने ढक दिया। उसके बाद ना नॉर्मल गेहूं का आटा लेना है, जैसे आप लोग पराठा बनाने के लिए लोई बनाते हो बस उस तरीके से। एंड ये गेहूं के आटा को कुछ इस तरीके से रोल कर लेना है। उसके बाद आधा आधा ना इसको तोड़ लेना है, क्योंकि मैं ना मैं खुद के लिए भी बना रही हूँ एंड मेरी बेस्ट फ्रेंड के लिए भी बना रही हूँ। ओके एंड कुछ इस तरीके से मैंने तोड़ लिया है। फिर मैं यहाँ पर लूँगी सीजर। ओके, कैंची जो होता है हमारा, कैंची मैं यहाँ पर लूँगी। एंड ये देख सकते हो आप लोगों को, बस यहाँ पर से ना ऐसे आप लोगों को कट करते जाना है लंबा लंबा। इससे क्या होगा, एक पत्ती का शेप आ जाता है एंड काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखता है हमारा पास्ता। एंड बस नॉर्मल गेहूं का आटा गूँथना है और आप लोगों को इस तरीके से कट कर लेना है। ओके, अच्छी तरीके से पहले तो रेस्ट होने दीजिएगा 10 से 15 मिनट के लिए एंड उसके बाद आप लोग कट करिएगा। तो इस तरीके से मैं सभी ना लोई को कट कर लूँगी एंड ये देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा से अच्छा शेप आता है इसका। एंड उसके बाद क्या करना है, नॉर्मली आप लोगों को ना आटा को गर्म पानी एकदम खौलता हुआ गर्म पानी लेना है एंड ये कुछ ये जो मैंने बनाया हुआ है पास्ता उसमें डाल देना है और सात से आठ मिनट के लिए ना आप लोगों को उसमें उबाल लेना है। उबालने के बाद में जो मैंने टमाटर चटनी बनाया है ना उसमें आप लोगों को मिक्स करके गर्म कर देना है। उसके बाद हमारा जो होममेड पास्ता है ना वो रेडी हो जाता है एंड सच बताओ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एंड अगर आप लोगों को सच बताओ मतलब बजट के लिए ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा पास्ता है ये एंड <laughs> मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। ये देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल सा शेप आया है इसका। एंड यहाँ पर से सेम बना बना करके मैं यहाँ पर रेडी कर ली हूँ। टिफ़िन में मैंने उसके लिए पैक कर दिया है। ओके एंड जितना बचा अब हम दोनों खाएंगे, मैं और भाई मम्मी करके। ओके थोड़ा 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 पैक यहाँ पर मैंने कर दिया टिफ़िन में। अब इसके बाद मैं इसे निकाल लूँगी इसमें। ये देख सकते हो यार कलर कैसा लग रहा है आप लोग ज़रूर बताइएगा। अब मैं इसे ना प्लेट में निकालूंगी जो भी बचा हुआ था उसको। एंड टिफ़िन तो मैंने पैक कर दिया। भाई देख रहा था मूवी तो मैं चली गई उसके पास एंड हम दोनों चट कर दे गए। मम्मी को भी मैंने खिला दिया दो चार चम्मच एंड यहाँ पास मैं भी खा रही हूँ, साथ ही साथ मैं अपने भाई को भी खिलाऊँगी क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा पसंद आया ये और मुझे भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आया एंड बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना हुआ था, इसलिए तो खासकर मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। एंड अब मैं भाई को भी खिलाऊंगी। ये देख सकते हो आप लोग, हम दोनों ना हर एक चीज़ शेयर करके खाते हैं। एंड स्पोक्स मैंने लिया हुआ है एंड ये देख सकते हो आप लोग, भाई सोया हुआ था, मैं उसको खिलाते जा रही थी एंड वो खाते जा रहा था। ये देख सकते हो आप लोग। एंड एक उसने पकड़ा हुआ था उसको, वो खाली चूसे जा रहा था भाई, क्या अच्छा लग रहा था पता नहीं उसको। बाकी हाँ पसंद तो आया उसको, मैं इतना बोल सकती हूँ आप लोगों को। एंड या देख सकते हो इतना बचा है। अब मैं इसको पूरा का पूरा ख़त्म कर लेती हूँ। उसके बाद अब मैं ना मुंह बांध करके अब चलती हूँ मेरी बेस्ट फ्रेंड के घर। बेस्ट फ्रेंड के घर गई मैं स्कूटी में, करीबन मेरे को पाँच मिनट लगा। एंड उसके बाद मैं उसके घर का सीढ़ी चढ़ते हुए अब मैं जाऊँगी उसके घर के अंदर। ओके एंड या चलिए चलते हैं आगे, देखते हैं क्या क्या चीज़ होता है। तब मैं जा रही हूँ उसके घर के साइड में, ये देख सकते हो आप लोग। एंड यहाँ पर वो खा रही थी खाना, जो कि अभी दोपहर के दो बज रहे थे। और या एंड वो देख रही थी, पर उसको लग ही रहा था कि मैं व्लॉग शूट कर रही हूँ, इसलिए मुँह छुपा रही थी। एंड उसका बर्थडे ब्लॉग अगर आप लोग नहीं देखे हो तो प्लीज़ जा कर के देख लेना इससे पहले वाले वीडियो में। ओके एंड यहाँ पास ना उसको दे करके अब वो पता नहीं जितने टाइम भी खाए वो पास्ता को चार बजे खाए, पाँच बजे खाए नाश्ता करने के टाइम में। एंड उसके बाद मैं आ गई अपना नीचे उसके घर के एंड देखा तो बस तो सुनसान माहौल था। यहाँ पर एक गन्ना जूस वाला आ, अंकल थे, तो वहाँ पर से मैंने यहाँ पर से गन्ना जूस ले लिया था, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा।
पी करके भाई को भी मैंने एक गिलास दे दिया था, जो कि उसका मूवी अभी तक डेढ़ घंटा से ख़त्म ही नहीं हुआ था। ये आप लोग देख सकते हो, भाई भी पी रहा है, मैं भी पी रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था, एकदम गर्मी का टाइम था। एंड सच बताऊँ तो गर्मी धूप वूप तो था ही बहुत ही ज़्यादा। एंड या देखते हैं, अभी भी धूप निकल रहा है, अभी चार पाँच दिन से करीबन बारिश तो हुए ही हैं। एंड भाई का भी फेस देखना कैसे शौक मोमेंट के साथ ये दिखता है। अब वन टू एंड थ्री पलट। <laughs> ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से। अब वो देखते ही रहेगा, हाँ उसको पता चल गया कि मैं अब ब्लॉग शूट कर रही हूँ। तो शाम के पाँच बज रहे थे एंड मुझे लगा था भूख, तो भूख लगने के बाद मैंने, मतलब भूख लग ही रहा था तो मैंने खाया शाम के पाँच बजे खाना, जो कि हमारा दोपहर का लंच होता है, उसे मैंने पाँच बजे खाया। एंड यहाँ से ना ये देख सकते हो पूरा का पूरा खाना खा ही रही हूँ मैं मम्मी से गाली खाने के बाद में। एंड अगर आप लोगों को यह व्लॉग पसंद आता है ना तो please do subscribe my channel and साथ ही साथ please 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 bell icon को भी हिट कर दीजिएगा। एंड या आप लोगों को कुछ इस तरीके का व्लॉग देखना है ना तो प्लीज़ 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 सपोर्ट ज़रूर करिएगा यार।
फ्रेंड्स अभी ना मैं कुछ टाइम तक अपने बच्चे के साथ खेलूँगी और आप लोगों को ना मैं अपने बच्चे से मिलवाती हूँ। ये है मेरा बच्चू, ये देख सकते हो, ये मिनी टर्टल है, ये देख सकते हो। एंड इसके साथ ना मैं खेलते रहती हूँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है इसके साथ खेलना। एंड इसका नाम मैंने रखा हुआ है ट्विगी। ओके एंड एक ब्लॉग और आने वाला है, या मैंने शायद शेयर कर दिया होगा, मुझे उतना नोटिस नहीं है। उसमें मैंने अपना एक बच्चा खो दिया था एंड सच बताऊँ उस टाइम मेरे को बहुत ज़्यादा बुरा लगा था, लेकिन अब ना मैं, मेरा एक ही यही सहारा है जो मेरा बच्चा है। एंड या आज का ये व्लॉग ना यही ख़त्म होता है। एंड अगर आप लोगों को यह व्लॉग पसंद आया होगा ना तो please do subscribe my channel, साथ साथ बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।